जीरे से जुड़ी बड़ी खबरें। प्रमुख उत्पादक राज्य गुजरात की मंडियों में नए जीरे की दैनिक आवक बढ़ने और हाजिर में कमजोर मांग के कारण वायदा और हाजिर बाजारों में जीरे में गिरावट देखने को मिली है। बाजार जानकारों की माने तो अभी ये गिरावट बढ़ सकती है। प्रमुख मंडी ऊंझा में आज जीरे की दैनिक आवक चालीस हजार बोरी की हो गई, जबकि राजकोट और गोंडल मंडी में आवक नौ से दस हजार बोरी की देखने को मिली। हाजिर बाजारों में जीरे के भाव चार सौ से पचास रुपये प्रति क्विंटल मंदे के साथ कारोबार करते दिखाई दिए। वायदा में मार्च का जीरा एक हजार पंद्रह रुपये की गिरावट के साथ तो अप्रैल का नौ सौ अस्सी रुपये की गिरावट के साथ कारोबार करता दिखाई दिया। अधिक पैदावार के कारण अभी भी बाजार में तेजी की संभावना नहीं है। आगामी महीनों में राजस्थान की मंडियों में नए जीरे की आवक बढ़नी शुरू हो जाएगी, जिसके चलते कीमतों पर दबाव बन सकता है। जीरे की नई आवक बढ़ने का असर इसकी कीमतों पर दिखने लगा। नई आवक के दबाव में जीरे के भाव लुढ़क रहे। इस साल जीरे का उत्पादन बढ़ने का अनुमान, इससे इस साल जीरा पिछले साल की तुलना में सस्ता रहने की संभावना। पिछले साल जीरे के भाव पैंसठ हजार रुपये प्रति क्विंटल से ऊपर चले गए थे, लेकिन इस बार गिरावट की आशंका। पिछले साल जीरे के उत्पादन में बड़ी गिरावट के कारण इसके भाव में गिरावट देखने को मिली, लेकिन इस साल देश में जीरे का उत्पादन बढ़ने का अनुमान। कारोबारियों के अनुसार इस साल देश में नब्बे से पचानवे लाख बोरी जीरे का उत्पादन हो सकता है, जबकि पिछले साल पचपन से साठ लाख बोरी उत्पादन हुआ था। अभी तक उत्पादक केंद्रों पर फसल की स्थिति अच्छी, जिस कारण से उत्पादन भी लगभग एक करोड़ बोरी होने के अनुमान लगाए जा रहे हैं। अगर आगामी दिनों में मौसम खराब हो जाता है तो उत्पादन और क्वालिटी दोनों ही प्रभावित हो सकते हैं। उस स्थिति में कीमतों में तेजी बन सकती है, लेकिन फिलहाल जीरे की कीमतों में दबाव जारी रह सकता है।